Hello everybody, so very good morning to all of you. Praveen Chaudhary यानी कि आपके पीसी बाबा का आप सभी लोगों को वापस से तहे दिल से नमस्कार मेरे भाई, और स्वागत है आप सभी लोगों का CS Executive December 2023 के एग्जाम्स के लिए। भाई साहब, मैंने आप सभी लोगों को इस बात का वादा किया था कि मैं आप सभी लोगों को CS Executive में कदम रखते ही बहुत सारी बातें जो है वो शेयर करने वाला हूं, जो कि आपकी इस CS Executive की जर्नी जो है उसको आसान बनाने वाली है, इसको बढ़िया बनाने वाली है और पहले से ही आपको यहाँ पे चौकन्ना करने वाली है कि कौन सी कौन सी बातों का ध्यान जो है वो आपको यहाँ पे रखना चाहिए, कौन सी गलतियां जो है वो आपको यहाँ पे नहीं करनी चाहिए, वगैरह वगैरह वगैरह। Got the point? तो आज उसी पर्टिकुलर एजेंडा के हिसाब से एक और टॉपिक जो है वो यहां पे मैं आपका लेके आया हूं, जिसका नाम क्या है, फेलियर का चक्रव्यूह। बहुत ही खतरनाक वाला टॉपिक है भाई साहब। इस टॉपिक को एकदम इत्मीनान से ना आखिरी मोमेंट तक आप जरूर देखिएगा, आखिरी पल तक आप जरूर देखिएगा, और अगर आपको इंफॉर्मेशन जो है वो कारगर लगी, काम की लगी, तो भाई साहब रिक्वेस्ट इतना सा जरूर आपसे मैं करूंगा कि लाइक का बटन जो है वो दबा दीजिएगा, सब्सक्राइब का बटन भी दबा दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है अच्छे तरीके से कि CSCARTINDIA का जो चैनल है ये इकलौता ऐसा चैनल होगा जो कि आखिरी मोमेंट तक आपके साथ में एग्जाम तक रहने वाला होगा। गॉट the point? तो ये बहुत ध्यान से भाई साहब, दिमाग में डायलेमा चल रहा है, डायलेमा इस बात का चल रहा है कि सर मुझे यहां पे जो ग्रुप है वो एक ही देना चाहिए और या फिर मुझे यहां पे जो अपना ग्रुप है वो दोनों के दोनों जो है वो देने चाहिए। बहुत मतलब सर बहुत ही बड़े वाला डायलेमा जो है वो बोले मेरे दिमाग में यहाँ पे चल रहा है। सबसे पहले वाली बात है, बहुत कंफ्यूज हूं सर, अलग-अलग लोगों से बातें कर रहा हूं तो अलग-अलग बातें जो है वो बोले मुझे यहाँ पे सुनने को मिल रही है। मैंने आपसे ये कहा था कि फिलहाल अगर मैं बात करूं तो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो सातवें वाले आसमान पे है। CSWT जो है वो आप ऑलरेडी पास कर चुके हैं और एक वो कहते हैं ना कि स्ट्रीक जो है वो आपकी काइंड ऑफ चालू है यहाँ पे, जिसमें कि सक्सेस जो है उसका स्वाद आपने यहाँ पे चख लिया है और मोटिवेटेड है मेरे भाई। गॉट the point? तो मैंने आपको यहाँ पे कहा था कि बोथ ग्रुप जो है वो अगर आप देंगे तो ज्यादा बेहतर आपके लिए रहेगा। हालांकि और इन डेप्थ एनालिसिस जो है, दो सिनेरियोज मैंने यहां पे बनाए हैं जिनके बारे में डिस्कशन जो है वो अपने को आज के इस वीडियो के अंदर करना होगा। लेकिन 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 इसके पहले कि मैं इसके बारे में डिस्कशन यहां पे करना स्टार्ट करूं, आप सभी लोगों से मैं तहे दिल से बहुत मतलब बहुत ही ज्यादा धन्यवाद कहना चाहूंगा कि कल जो आप सभी लोगों के लिए CSCARTINDIA ने यहां पे अमेजिंग वाला अमेजिंग वाला सरप्राइज, आप क्या रिस्पॉन्स दिया मेरे भाई तुम लोगों ने यार। मतलब कल तो CSCARTINDIA की जो वेबसाइट है ना वो क्रैश हो गई थी। इतना अमेजिंग रिस्पॉन्स जो है वो आप सभी के सभी लोगों ने दिया। Thank you so much guys, इतना सारा प्यार जो है वो देने के लिए बहुत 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 धन्यवाद। और यहां पे मैं रिमाइंड करवा देता हूं बाकी लोगों को कि भाई साहेब दो कूपन कोड जो है वो यहां पे आपको प्रोवाइड किए गए। दो कूपन कोड उन बच्चों के लिए जो CSCARTINDIA के परिवार का पहले से क्या है हिस्सा है, उन लोगों के लिए। पहला क्या था आपका, पहला जो कूपन कोड आपका था उसका नाम था सी एस फाइव थाउजेंड और दूसरा जो कूपन कोड था जहां पे आपको और फाइव थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट जो वो दिया जा रहा था वो आपका कूपन कोड था कौन से वाला भाई साहब, फैमिली 5000। ध्यान रखिएगा कि ये जो आपका कूपन कोड होगा फैमिली 5000 वाला, ये नाइनटीन्थ की रात को 12 बजे के बाद में डीएक्टिवेट वहां पे हो जाएगा और वो आपके पास में अवेलेबल नहीं होगा। गॉट द पॉइंट? और उसके बाद में ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे की बात अगर मैं करूंगा तो उस दिन आपका ये वाला जो कूपन कोड है वो भी एक्सपायर हो चुका होगा, वो भी आपको वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं होगा और वो भी वहां पे आपका एक्सपायर हो चुका होगा। उसके बाद में जो प्राइस आपका रहेगा वो क्या रहने वाला होगा, normal price basic daily recorded की बात अगर मैं करूंगा तो 22,000 प्लस जीएसटी। गॉट द पॉइंट? जो कि अभी की बात अगर की जाए तो सर नॉर्मल स्टूडेंट के लिए 17,000 प्लस जीएसटी, CSCARTINDIA के परिवार वाले के लिए 12,000 plus GST for the both group, right. फिर इसके बाद में अगर मैं गुरुकुल रिकॉर्डेड के बारे में बात करूं तो 25,000 प्लस जीएसटी का जो प्राइस आपका था वो नॉर्मल स्टूडेंट के लिए 20,000 प्लस जीएसटी और CSCARTINDIA के परिवार वाले के लिए 15,000 प्लस जीएसटी। और अगर मैं बात करता हूं लाइव स्ट्रीमिंग ऑनलाइन बैच के बारे में तो जहां पे प्राइस आपका 21,000 है फॉर द नॉर्मल स्टूडेंट आज की डेट में, और बोले जो CSCARTINDIA परिवार का हिस्सा उसके लिए 16,000 प्लस जीएसटी। तो भाई साहब नाइनटीन्थ ऑफ मे 2023 इज द लास्ट डेट, रात को 12 बजे, यानी कि आज का पूरा का पूरा दिन जो है वो आपके पास में है और कल का पूरा का पूरा दिन जो है वो आपके पास में है भाई साहब। और बाद में ये मत कहिएगा कि सर मुझे तो पता ही नहीं था। गॉट द पॉइंट? और हाँ, एक बात और ध्यान रखिएगा, क्या सबसे पहली बात अगर मैं ईएमआई की बात करूंगा तो ईएमआई का जो ऑप्शन है वो भी आपको यहाँ पे 19 तक प्रोवाइड किया गया है। 19 के बाद में अगर मैं बात करूंगा तो जो ईएमआई का ऑप्शन होगा वो भी आपका वहां पे खत्म हो चुका होगा। ऑल दो जब आप ईएमआई के लिए वहां पे चूज कर रहे हैं तो आपको थाउजेंड रुपीज जो है वो वहां पे ज्यादा दिखाई देगा। द रीजन बीइंग कि ईएमआई के जो चार्जेस हैं वहां पे आपके लगते हैं, इसी वजह से वहां पे थाउजेंड रुपीज जो है वो एक्स्ट्रा के वहां पे दिखाए गए। Got the point? And apart from that अगर मैं बात यहां पे करूं तो ईएमआई वाले में भी आपको डिस्काउंट जो है वो वहां पे दिया जा रहा है, लेकिन वहां पे कोई कूपन कोड जो है वो आपको लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं है मेरे भाई। ऑटोमेटिकली वहां पे कैलकुलेट करने के बाद में ही जो अमाउंट है वो वहां पे आपको शो किया गया है। बस ये ध्यान रखिएगा कि जब आप पेमेंट करोगे तो उसके अगले 30 डेज के अंदर अंदर आपको जो सेकंड इंस्टॉलमेंट आपका होगा वो आपको पे करना पड़ेगा, अदरवाइज जो चार्जेस आपके होंगे वो पूरे के पूरे जो है वो आपको वहां पे लग जाएंगे। गॉट द पॉइंट? और साथ में एक बात और ध्यान रखिएगा क्या कि कल से, कल मतलब नाइनटीन्थ से जो डेमो क्लासेस है वो उन बच्चों के लिए जो बच्चे CSCARTINDIA के परिवार का हिस्सा नहीं है और CSCARTINDIA के साथ में जुड़ना चाहते हैं लेकिन क्लासेस को देखना चाहते हैं, तो कल से मेरे भाई आपके जो डेमो क्लासेस है वो यहाँ पे स्टार्ट होने जा रहे हैं। सर डेमो क्लासेस का टाइम क्या होगा? मॉर्निंग में 10 बजे से आपकी जो डेमो क्लास है वो स्टार्ट हो जाएंगे इसी पर्टिकुलर चैनल के ऊपर जिसका नाम क्या है, CSCARTINDIA। तो फटाफट से मेरे भाई सब्सक्राइब जो है वो कर लीजिएगा, बेल आइकन जो आपको दिया गया उसे भी आप दबा दीजिएगा। और हाँ, अगर बाय एनी चांस कोई ऐसा बच्चा होगा जो सिंगल ग्रुप लेने की बात करे तो यहां पे जो फैमिली 5000 का डिस्काउंट है वो आपको यहां पे नहीं मिलने वाला होगा। सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ अगर मैं बात यहां पे करूंगा तो जो आपका यहां पे कौन सा सी एस फाइव थाउजेंड का जो डिस्काउंट आपका होगा वो आपको यहाँ पे मिलेगा, यानी कि सिंगल सब्जेक्ट जो नॉर्मल प्राइस आपका है चौदह हजार प्लस जीएसटी, वो आपका रहेगा nine हजार, नाइन थाउजेंड प्लस जीएसटी। जो गुरुकुल रिकॉर्डेड आपका है सोलह हजार प्लस जीएसटी, वो होगा ग्यारह हजार प्लस जीएसटी। और जो आपका लाइव स्ट्रीमिंग है सेवनटीन थाउजेंड प्लस जीएसटी, वो आपका रहेगा twelve thousand plus GST. Got the point? चलिए सर, लेकिन सर यहाँ पे वही तो सर विडंबना चल रही है, यही तो दिमाग में सवाल चल रहा है कि मैं दोनों ग्रुप के लिए प्रिपेयर करूं और या फिर मैं सिंगल ग्रुप जो है उसी के लिए यहां पे प्रिपरेशन जो है वो करूं। समय मैंने आपको बताया मेरे भाई कि आपके पास में सेवन मंथ से भी ज्यादा का समय जो है वो अवेलेबल है, और मेरा ओपिनियन यहां पे ये है, और मैंने फैक्ट के साथ में आपको बताया भाई साहब कि हिस्ट्री भी ऐसा रह चुकी है कि आपके ही परिवार के जो बच्चे हैं, मतलब CSCARTINDIA के जो परिवार के बच्चे हैं, वो लोग ऑलरेडी यहां पे इस चीज को हिस्ट्री में करते हुए आए हैं। क्या करते हुए आए सर? छह महीने की पढ़ाई करके ऑल इंडिया रैंक का जो टैग है वो ये लोग हासिल करते हुए आए हैं। अगर मैं यहां पे बात करता हूं फरवरी 2022 के रिजल्ट के बारे में तो वहां पे भी रहे हैं। अगर मैं बात करता हूं अगस्त 2022 के बारे में तो वहां पे भी रहे हैं। और अगर मैं बात करता हूं अभी रिसेंटली फरवरी 2023 के बारे में तो वहां पे भी इन बच्चों ने क्या किया भाई साहब, सेम उतने ही टाइम के लिए पढ़ाई जो है वो करी है जितने टाइम के लिए पढ़ाई करने का मौका आपको यहां पे मिल रहा है, and they scored all India rank. AIR जो है वो ये बच्चे लेके आए हैं, ये फरवरी 2023 वाले भाई साहब, यानी कि जिनका रिजल्ट जो है वो फेब 2023 में आया था और आपका रिजल्ट फेब 2024 में आने वाला होगा। तो अगर ये लोग कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं। लेकिन सर ठीक है, कोई बात नहीं, स्टिल अगर आपके दिमाग में थॉट यहाँ पे है तो अपन थोड़ा सा यहाँ पे एनालिसिस जो है वो करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला सिनेरियो नंबर वन क्या है सर? मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि आपने एक ग्रुप जो है वो कब दिया, दिसंबर 2023 में दिया। आपने सोचा दिमाग पे ज्यादा प्रेशर चाहिए नहीं, फट जाएगा, बोले क्या करूंगा, एक ही ग्रुप का एग्जाम जो है वो मैं यहाँ पे देने वाला हूं। क्या होगा सर, दो में से कोई एक काम होंगे। सबसे पहली बात, हो सकता है कि आपका एग्जाम जो है वो पास हो जाए और भगवान करे ऐसा ही हो, तो अगला जो ग्रुप आपका होगा वो आप कब देने वाले होंगे, जून 2024 में देने वाले होंगे। और ये बहुत ध्यान से सुनिएगा कि ऐसा बच्चा जिसने कि यहां पे बोथ ग्रुप का एग्जाम जो है वो प्रिपेयर अभी किया था, फिर उसके बाद में दिसंबर 23 के अंदर बोथ ग्रुप का एग्जाम जो है वो दे भी दिया था, और अगर उसका रिजल्ट यहां पे आता है कि एआईआर जो है वो उसको आ गया और यहाँ पे दोनों ग्रुप पास हो गए, वो बंदा आपसे एक कदम आगे जा चुका होगा। ये ध्यान रखिएगा भाई साहब, सीएस की जो डिमांड है वो लिमिटेड है, सारे बच्चे पास नहीं होने वाले, ये फैक्ट है। गॉट द पॉइंट? अब इस रेस के अंदर अगर आपको आगे निकलने का है तो एक ये वाला बच्चा है जिसने थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट वहां पे लगाया, सात महीने ईमानदारी से पढ़ाई जो है वो उसने करी और शायद उसको ऑल इंडिया रैंक भी आ गया, और शायद अगर एआर नहीं भी आया तो कम से कम बोले उसका जो बोथ ग्रुप का एग्जाम था वो यहां पे क्या हो गया, पास हो गया। गॉट द पॉइंट? बोले ठीक है साहब, लेकिन आपका, आपका यहाँ पे एक ग्रुप जो है वो पास हुआ जिसमें जून 2024 में आप क्या करने वाले हो, अगले ग्रुप का एग्जाम जो होगा वो यहाँ पे आप देने वाले हो।
दूसरा ये भी सिनेरियो पॉसिबल है भाई साहब, क्या सर एग्जाम दिया तो था लेकिन मैं पास हो नहीं पाया सर, मैं इतने अच्छे से समझ नहीं वहां, समझ नहीं पाया, या हो सकता है कि कुछ मतलब और प्रॉब्लम जो वो हो गई जिसकी वजह से मैं फेल हो गया। बाय एनी चांस ये बात वैसे होनी नहीं चाहिए। अगर एक ही ग्रुप का एग्जाम आप वहां पे दे रहे होंगे तो फेलियर जो है वो आपको देखना नहीं चाहिए। अगर फिर भी फेल हो इसका मतलब ये हो कि पढ़ाई आपने नहीं किया, बट ठीक है हो गए फेल, तो क्या करेंगे? तो ऐसे केस में जून 2023 में आप डिसाइड कर सकते हो, 24 में सॉरी, कि मैं सेम ग्रुप का एग्जाम दे देता हूं क्योंकि वही मेरा पड़ा हुआ है तो उसी का एग्जाम मैं वापस यहां पे दे दूंगा। तो यहां पे बहुत ध्यान से भाई साहब, अगर आपने ऐसा डिसाइड किया तो आप यहां पे पास हो सकते हैं, अगर आपने अच्छे से मेहनत वहां पे करी तो ऐसे केस में दिसंबर 24 में जाके आपका अगला एग्जाम आएगा और लेट, मतलब जहां पे आपके दोनों ग्रुप जो है वो दिसंबर 23 में दे के फरवरी 23 में पास हो सकते थे, वहां पे दिसंबर 24 में अब वही वाला जो एग्जाम था उसको पास करने के बाद में अगले ग्रुप का एग्जाम जो दिसंबर 24 में क्या करोगे, दोगे। ठीक है, 4 मंथ्स जो रहेंगे वो आपके पास में यहाँ पे प्रिपेयर करने के लिए रहेंगे। गॉट द पॉइंट? अगर यहाँ पे आपने एक ग्रुप को पास कर लिया तो अगला ग्रुप देने के लिए आपके पास में यहाँ पे 3 महीने का टाइम हो। सो 3 महीने का कैसे? दिसंबर में एग्जाम हो जाएगा, जनवरी और फरवरी में आप नहीं पढ़ने वाले, पक्का है। I have seen this thing. 90% बच्चे जो फेल होते हैं, कारण क्या होता है, जैसे दिसंबर में एग्जाम हुए अपनी पीठ थपथपाते और कहते हैं अरे मैंने तो गजब वाली पढ़ाई कर ली भाई साहब, इतना पढ़ा हूं, इतना पढ़ा हूं, इतना पढ़ा हूं, अब ना थोड़ा सा रिलैक्स करता हूं। काफी सारी वेब सीरीज वगैरह जो है वो बोले आई हुई है, मैं फटाफट से वो देखने का काम कर लेता हूं भाई साहब। गॉट द पॉइंट? डेढ़ दो महीने जब तक रिजल्ट नहीं आता, भैया पता भी तो चलना चाहिए ना कि रिजल्ट में पास हो रहा है कि फेल हो रहा है। अगर फेल हो रहा हूं तो मैं वापस से क्या करूंगा, उसी चीज का प्रिपरेशन करना स्टार्ट करूंगा। ये आप सोच के चलोगे भाई साहब। गॉट द पॉइंट? तो ऐसे केस में आप अपना टाइम जो वो वहां पे वेस्ट करोगे और फिर जब फरवरी में रिजल्ट आपका आएगा तो मार्च, अप्रैल और मई, 3 महीने का टाइम जो है वो आपके पास में बचेगा प्रिपरेशन करने के लिए। आप बोलोगे यार 3 महीने का टाइम है, पैनिक करना स्टार्ट कर दोगे। जो होता है, जो रियलिटी होती है, वो मैं आपके साथ में यहाँ पे शेयर जो है वो कर रहा हूं, राइट। चलिए फिर इसके बाद में सर अगर इसमें भी फेल हो गए, अरे भैया अब तो ऐसा डिमोटिवेशन आ जाएगा जब आप अपने आजू बाजू वालों को देखोगे कि अबे ये तो मेरे साथ में ही हुआ करता था, ये भाई सब आगे निकल गए और मैं यहाँ पे पीछे ही रह गया। तो यहाँ पे आपका मोटिवेशन आपको मिलेगा ही नहीं कि आप वापस से क्या करो, स्टार्ट करने की बात जो है वो यहाँ पे आप करो, राइट। चलिए ऑन द अदर हैंड अगर मान लीजिए कि आपने यहाँ पे एक ग्रुप का एग्जाम जो है वो दिसंबर 23 में दिया और उसमें गलती से अगर आप फेल हो जाते हो और आपने डिसाइड किया कि मैं बोथ ग्रुप का एग्जाम जो है वो जून 24 में दूंगा, सर दूसरे ग्रुप का प्रिपरेशन जो है वो तो आपने किया ही नहीं था। और अब क्या होगा कि 3 महीने के अंदर आपको ग्रुप 1 जो उसका भी प्रिपरेशन करना होगा और जो ग्रुप 2 आपका होगा उसका भी प्रिपरेशन करना होगा। Not impossible but I will say it is near to impossible मेरे भाई, क्योंकि बहुत सारे मानसिक तनाव से आपको वहां पे गुजरना पड़ेगा, क्योंकि 7 सब्जेक्ट जो आपके हैं वो आपको 3 महीने में प्रिपेयर करके क्या करने पड़ेंगे, वहां पे पास जो है वो करने पड़ेंगे।
गॉट द पॉइंट? तो इंसान क्या करता है नॉर्मली, ये जो फेलियर का चक्रव्यूह है ना, इस चक्रव्यूह में फंस के रह जाता है और अटक जाता है। फिर आखिरी में डिसाइड, नहीं यार सीएस जो है वो अपने लिए बना ही नहीं है, या अपन जो है वो सीएस के लिए बने ही नहीं है, बेकार कोर्स है, पासिंग परसेंटेज ही नहीं है, बहुत ही कम बच्चे पास होते हैं। और वहीं पे दूसरी तरफ अगर मैं बात करूंगा, पूरे पॉजिटिव एनर्जी के साथ में, पूरे एंथुजियाज्म के साथ में, अगर आप लोगों ने यहां पे क्या किया, दोनों ग्रुप का जो एग्जाम आपका है वो अगर आप दिसंबर 2023 में यहां पे देते हो, सर बेस्ट सिनेरियो क्या हो सकता है उसके बारे में भी बात करते हैं, वर्स्ट सिनेरियो क्या हो सकता है उसके बारे में भी बात करते हैं। क्या give both group in December 2023, दोनों ग्रुप जो है वो कब देंगे, दिसंबर 2023 में देंगे। रिजल्ट क्या आएगा, सबसे पहला जो रिजल्ट आपका यहां पे आ सकता है वो क्या है, ऑल इंडिया रैंक। ये बहुत ध्यान से सुनिएगा भाई साहब, क्या काफी सारे ऐसे लोग रहते हैं जिनका सोचना होता है कि यार नहीं ना, बोथ ग्रुप जो है मैं नहीं दे पाऊंगा, ये this is not my cup of tea, got the point. तो इसमें से बहुत सारे बच्चे छट जाते हैं, आप अकेले वहां पे बचोगे तो ऐसे केस में ऑल इंडिया रैंक आने का चांसेस जो है वो आपका यहाँ पे बढ़ जाएगा। दूसरा सर बोले अगर एआईआर नहीं भी आया तो कम से कम आप यहाँ पे क्या करोगे, अपने दोनों ग्रुप्स को वहां पे क्लियर करोगे। सर इसके चांसेस बहुत ज्यादा है, मैं फ्रेंकली आपको यहाँ पे बता रहा हूं। और इसमें मदद करने के लिए इवन आईसीएसआई ने क्या किया है, सेट ऑफ का फंडा जो है वो भी यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया। Sir what do you mean by that? इसका मतलब ये है कि अगर मैं यहाँ पे ग्रुप वन के बारे में बात करूं, आपको 200 मार्क्स सिक्योर करने होते हैं, बोले हाँ सर। अगर मैं ग्रुप टू के बारे में बात करूं तो यहाँ पे आपको 150 मार्क्स जो वो लेके आने होते हैं, बोले हाँ सर। यानी कि इन टोटल यहाँ पे कितना आना चाहिए, 350 मार्क्स जो वो आने चाहिए। बाय एनी चांस अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि यहां पे आपको 190 आ जाए लेकिन यहां पे आपको 170 आ जाए, पॉसिबल है सर? नौ सात सोलह कितने हो गए, 360 मार्क्स हो गए। वैसे अगर देखा जाए आपने सिर्फ ग्रुप वन का एग्जाम दिया होता, आप फेल थे भाई साहब, आपको ये पूरा ग्रुप जो होता है वो क्या करना पड़ता, दोबारा वहां पे देना पड़ता। लेकिन सर चूंकि आपने ग्रुप टू के अंदर 170 मार्क्स सिक्योर कर लिए, 20 मार्क्स आपको यहाँ पे बोनस में मिल चुके हैं, तो ऐसे केस में उसका बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलेगा और आपका पूरा का पूरा एग्जीक्यूटिव जो होगा वो पास मान के चला जाएगा। सोच के देखिए कि यहां पे अगर आपको 240 मार्क्स आ गए और यहां पे जो मार्क्स आपको है वो सिर्फ कितना है, 120 मार्क्स है भाई साहब। हर सब्जेक्ट में 40 40 40, 120 मार्क्स है ग्रुप टू के अंदर। गॉट द पॉइंट? लेकिन टोटल अगर मैं करूं तो सर टोटल यहां पे आ रहा है 360, पास हो गए भाई, 350 आने चाहिए थे, 360 मार्क्स आ गए, स्टिल यू आर पास। बहुत बड़ी चीज है मेरे भाई। अगर आपने सिर्फ ग्रुप टू का एग्जाम यहां पे दिया होता और सिर्फ 120 मार्क्स यहां पे लेके आए होते, आप फेल मान के चले जाते। क्यों? क्योंकि आपको 150 मार्क्स जो वो यहां पे नहीं आए।
गॉट द पॉइंट? और ये बेनिफिट आपको सिर्फ और सिर्फ तभी मिलेगा जब आपने क्या किया होगा, दोनों ग्रुप का एग्जाम जो है वो यहाँ पे दिया होगा। अगर आपने दोनों ग्रुप का एग्जाम नहीं दिया तो ऐसे केस में बेनिफिट जो होगा वो आपको यहाँ पे मिलने वाला नहीं होगा, राइट। चलिए, और सर अगर आपका दोनों ग्रुप का एग्जाम दिसंबर 23 में निकल जाता है तो दिसंबर 24 में आप लोग प्रोफेशनल का एग्जाम देने के लिए बैठे होंगे एग्जाम हॉल के अंदर। ये समझ में आई? चल ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या सब बोले हमने क्या किया, सबसे पहली बात दोनों ग्रुप का एग्जाम जो है वो दे दिया और रिजल्ट ऐसा आया कि कोई भी एक ग्रुप जो है वो मेरा पास हो गया। सर प्रिपरेशन दोनों ग्रुप के लिए किया था, जीतोड़ मेहनत जो है वो आपने यहां पे करी थी क्योंकि सीएस का टैग जो है वो आपको हासिल करना था, लेकिन सर दोनों ग्रुप के एग्जाम मेरे पास नहीं हो पाए पर एक ग्रुप का एग्जाम पास हो गया। अरे दूसरे ग्रुप की पढ़ाई जो है वो तो ऑलरेडी हो चुकी है मेरी, क्या करना होगा, जस्ट रिवीजन करना होगा। रिवीजन करने के लिए तीन महीने का टाइम पीरियड जो सफिशिएंट है भाई साहब। दूसरे ग्रुप का आप वहां पे रिवीजन करोगे, जून 2024 में दूसरे ग्रुप का एग्जाम जो है वो आप दे दोगे और अगला पढ़ाओ भाई साहब। जून 25 के अंदर आप क्या करने वाले होंगे, प्रोफेशनल जॉब का उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे होंगे, राइट। और बाकायदा मान लीजिए for example by any chance आपने कहा सर तबीयत खराब हो गई, कोई और प्रॉब्लम मुझे हो गई जिसकी वजह से सर मैं दोनों ही ग्रुप में फेल हो गया, कोई बात नहीं, शायद यहां पे प्रवीण सर ने गलत बोला था कि छह महीने में एग्जाम आपका पास हो जाएगा, शायद छह महीने में एग्जाम पास नहीं होता है, लेकिन सर एनी हाउ अगर मैं एक ग्रुप दिसंबर में देता और अगला ग्रुप अगर मैं कहां देता, जून में जाके देता, और जून 2024 में अगर मुझे दोनों ग्रुप देने को मिल रहे हैं, और यहां पे भी भाई साहब बहुत ध्यान से, अगर बाय एनी चांस आप यहां पे फेल हो जाते हो, ऐसा मान के चलिएगा कि आपने फर्स्ट अटेम्प्ट जो है वो एक्सपीरियंस के हिसाब से लिया। ध्यान दीजिएगा भाई साहब, सीएस में, सीए में, सीएमए में कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको अटेम्प्ट कितने लगे हैं, डिग्री जो है वो आपको मिल जानी चाहिए, नाम के सामने सीएस का टैग जो है वो आपका लगा होना चाहिए, ये यहां पे मैटर जो है वो करता है। अंडरस्टूड द पॉइंट बोले, ठीक है भाई साहब। तो ऐसे केस में ये बहुत ध्यान से, ऐसे केस में अगर मैं बात यहां पे करूंगा तो क्या कहा गया भाई साहब, बोले यहां पे ये कहा गया कि अगर यहां पे आपका बोथ ग्रुप का एग्जाम दिया था वो फेल हो गया, सर प्रिपरेशन करने के लिए आपके पास में दिसंबर के पहले सात महीने के थे, फिर उसके बाद में मैंने एक टेस्ट देके देख लिया दिसंबर में जिसमें मैं फेल हो गया, कोई बात नहीं है सर, इसके बाद में मेरे पास में और पांच महीने का टाइम यहां पे होगा, यानी कि बारह महीने का टाइम है, यानी कि जून 2024 में तो ऑल इंडिया रैंक जो है वो मेरा पक्का यहां पे आना ही चाहिए। बारह महीने प्रिपरेशन आपकी हो चुकी है, ऐसा मान के आप वहां पे चलिएगा और एग्जाम आराम से आप अपना एग्जाम जो है क्या कर पाओगे, पास जो है वो वहां पे आप कर पाओगे, राइट। चलिए, और फिर इसके बाद में भाई साहब क्या मान लीजिए कि प्रिपरेशन जो है वो आप कर रहे हो किसका, बोथ ग्रुप का, दोनों ग्रुप का प्रिपरेशन आपने किया, लेकिन सर आखिरी आखिरी में जाके ना ऐसा लगा कि नहीं यार मैं शायद दोनों ग्रुप का एग्जाम जो दे नहीं पाऊंगा, मेरे को एक ही ग्रुप का एग्जाम जो है वो देना चाहिए। द रीजन बीइंग कि मैं प्रिपरेशन उस लेवल की नहीं कर पाया सर, बिकॉज ऑफ एनी रीजन, तबियत खराब हो गई, घर में कोई और ट्रेजेडी हो गई, किसी की शादी आ गई, वगैरह वगैरह वगैरह, कुछ भी हो सकता है, राइट। अगर आपने एक ग्रुप का एग्जाम दिया और उसमें अगर आप पास हो गए सर, सेम यही वाला सिनेरियो, सेकंड ग्रुप का प्रिपरेशन मैंने किया हुआ, I know कि सेकंड ग्रुप में क्या दिया क्या नहीं दिया, जस्ट रिवाइज मुझे यहाँ पे करना होगा और अगले अटेम्प्ट के अंदर मैं सेकंड ग्रुप का एग्जाम दूंगा और उसको पास कर लूंगा। और अगर गलती से यहाँ पे आप क्या हो जाते हो, फेल हो जाते हो, सर प्रवीण सर गला फाड़ फाड़ के दुखी हो गए कि सर बोथ ग्रुप दो, बोथ ग्रुप दो, ऑल इंडिया रैंक के लिए प्रिपेयर करो, दोनों ग्रुप को एक साथ पास करने के लिए प्रिपेयर करो, जल्दी से सीएस का टैग जो है वो आपके नाम के सामने लगा लो। द रीजन बीइंग कि भीड़ में बहुत सारे लोग हैं जो सीएस बनने का प्रिपरेशन यहां पे कर रहे हैं। आपने कहा नहीं एक ग्रुप दूंगा क्योंकि मैं बोथ ग्रुप के लिए प्रिपरेशन नहीं कर सकता, और वो एक ग्रुप देख के भी आप फेल हो गए, तो अपने आप से मिरर के सामने खड़े होकर आप सवाल पूछेंगे कि क्या सही में पढ़ाई मैंने करी थी क्या? Am I that much serious to get the tag of company secretary? क्या मैं सही में अपने नाम के सामने सीएस का जो प्रीफिक्स है वो लगाने के लिए एलिजिबल हूं क्या? क्या मैं उस लेवल की मेहनत यहां पे कर रहा हूं क्या? ये आपको सोचना वहां पे पड़ेगा मेरे भाई। ये समझ में आया? तो ये बहुत ध्यान से, अगर आपको चक्रव्यूह में नहीं फंसना है तो आप ये वाला सिनेरियो यहाँ पे यूज मत कीजिएगा। लगे तो एक काम करो, इसको आप आराम से बना के देख लो भाई सब कि इसमें से क्या-क्या चीजें हो सकती है, तो आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि चीजें यहाँ पे किस तरीके की रहेगी और रियलिटी जो है वो क्या रहने वाली होगी। और ये वाला जो सिनेरियो है इसको भी आप यहाँ पे देख लीजिएगा। मेरे हिसाब से ये सिनेरियो बेस्ट वाला है एंड यही सिनेरियो की वजह से मैं बार-बार ये चीज आपको बोल रहा हूं मेरे भाई कि हर अटेम्प्ट के अंदर कोई ना कोई बच्चा ऐसा होता है और बहुत सारे होते हैं। पैन इंडिया अगर मैं बात करूंगा तो 25 कम से कम ऐसे बच्चे होते हैं जो कि 6 से 7 महीने की पढ़ाई करते हैं और ऑल इंडिया रैंक को हासिल करते हैं। तुम क्यों नहीं कर सकते? तुम क्यों नहीं कर सकते? चल ठीक है, नहीं कर सकते, पर दोनों ग्रुप तो पास कर सकते हो ना कम से कम मेरे भाई। सेट ऑफ का बेनिफिट जो है वो भी आपको यहां पे मिल रहा है। गॉट द पॉइंट? तो फटाफट से अकॉर्डिंगली आप डिसाइड जो कीजिएगा। आई होप कि यहां पे जो सिनेरियो मैंने आपको बताया है इससे आपको क्लैरिटी यहां पे आ जाएगी, आप प्रॉपर्ली डिसाइड कर पाओगे कि कौन सा सही होगा। पहले वाला सिनेरियो जो है वो सही रहेगा और या फिर दूसरा जो सिनेरियो होगा वो यहां पे आपका सही रहेगा। चीजें आपके ऊपर भाई साहब, आप अपने हिसाब से डिसाइड कीजिएगा। आई होप कि दिस इज हेल्पफुल। एक बार इसको मैं जूम भी कर देता हूं ताकि अगर आपको देखना होगा तो खुद से बैठ के आप एनालाइज जो है प्रॉपर्ली यहां पे कर पाएंगे। गॉट द पॉइंट? अगर ये वीडियो जो है वो आपके लिए वैल्यूएबल लगा होगा तो रिक्वेस्ट करूंगा मेरे भाई, प्लीज लाइक का बटन जो है वो दबा दीजिएगा और प्यार अपना जो है वो बरसा दीजिएगा। मिलते हैं अगले किसी वीडियो के अंदर। Till then take care, bye bye. और हाँ, कल डेमो क्लासेस जो है वो आपके स्टार्ट हो रहे हैं, मिलते हैं कल के डेमो क्लास के अंदर। Till then take care, bye bye and love you.